गुट मॉनिंग फ्रेंट्स वेलकम बैक टू दा चैनल कल केवला देव गना गुमने के बाद मैं गाउं चला गया बीच में ब्लॉग नहीं कर पाया मैं किसी कारण वस और अभी अगली सुबह हो गई है और हम जा रहे हैं अभी आगरा की तरफ जिस काम से मैं आया था उस काम और यहां रहा है और पीछे हुए द लाल जी पहले आप परचित क्लीभि वडूरको करते होंगे अजर वैसे ताजमयल गुमने का हमारा प्लान था लेकिन आज इसक्रुवार है कामारा सुखरुवार के दिन वाहां जो है अजिज आ फ़सर यहिश्र कर दा सरboutर में वो नमाज बढ़ने के लिए ताज मेल के अंदर जाते हैं क्योंकि ताज मेल के अंदर एक मस्जिद है तो उसकी वज़े से गौवर्मेंट गाइड लाइन से ऐसी की सुकरवार के तिन वो ताज मेल जो है सिर्फ बी आईपी लोगों के लिए और कुछ गैस के लिए ओपन रह आई तो फ्रेंड्स अभी जो सिठी गुजरिये बीछे वो था फटेपुर सीखरी पटेपुर सीखरी अभी हम रुके नहीं क्योंकि हमें आगरा जाना अभी और आगरा का आगरा से जब हम रेटान आएंगे तब हम पास्टाइम बसता है आगरा में मोसम बड़ा सुआवना है पारी सोरी है रिम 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 नहीं मार देखिए रिम रिम रसे смप मार जला को लुके रिम रखमेप। ख़ैंद लिम रखने याप रव्राल में रखरा म्राइन रख च्राइंगे वरां राश्चरी टेम रही में रहां ज़ सुआफोड़ पास्टारा झाल ऑलओ। एंपनेर दियुक्ष नवार्थ, पॉरर्णी डियुक्तार कि अवीड़ राउन्ट नार पर्णी कि ग्रावाट रावड़ देशैंटिकंट रावड़ ही अवी परैस फबिशे कि आ देल देले बावर डियुक्तार परतमों लोग आगर आये हुए और ताजमेल बंद है सुक्रवार है क्योंकि नमाज का दिन है लेकिन लाल किला ओपन रहता है तो अभी लाल किले के गेट पे खड़े हैं टिकट खरी चुके हैं अभी टिकट एक बंदे का टिकट आया 35 रुबे का बाकी अब अदर जाएंगे हम लोग और आगले क्रे के किले की सेर करके और तौत आए लोग आप जा रहे हम अंदर के और हमारे साथ होने वाले है भाई जो के हमें कईट करेंगे क्या नाम है वाई आहwasser राजा बाई नाम है और यеф किले के वारे मैं हमें बताएंगे तो आए चलतें किले के अंदर प्रोप्न पिनो गेट पूरे जिग्जड बने गए पहले गेट पहड़े होंगे दूसरे टीसरा नशान नियागा यह गेट का बना वाई हम्द०ु पहड़े होंगे तीसरा नासण न आगा抵्दु यह गेट का बना दर्व Absolutely नगाले बुहती तो डुर्ब प्लिस के लिए इस आगराफ पोट के अंदर ये पूरी लाइनिंग अमर सिंग गेट से पूरा आपको उपर ता देखेंगे मिलेगा और सामने अब दो सारे कलर पेंट हो रहा है इसको अमर सिंग इसली बोलते हैं क्योंकि मुगल जमाने में अक्बर का चीफ कमाड वाजी ता जिसके गाने के लिए क्योंकि आर्मी के दभाने के अंदर अम्र गेट को इसी गेट पर उनका मत्र किया गया था चुरा वाक के पीट की फीचे वार किया था दुश्मनों ने उनके मनने के बाद अकबर बाश्या ने इस गेट को नहीं के नाम से बना गये तयार किया तो उनका पूरा नाम आता है अमर सिंग राठोर लिविंश टाइम ये अगर दुश्मन नहीं रुकता है तो उपर वाले गेट से फत्त्रों के रॉल बनाके नीचे भेके जाते थे ढाल बनाके अगर दुश्मन फिर भी नहीं रुकेगा तो लार्श कमान होता था था तीरों से तीर लेकाला कमान पर लगाया छोड़ दिया यह सिस्टम है इसकी आवाई आपको वहां तंग में लेगी बूझ रहें इससे आगें प्रॉंटरी पार करेंगे साउंग खत्म हो कि तालियों की जो आवाज है दोनों साइड से गूझ रही थी इदर से भी इदर से भी जैसे एरपोर्ट्स में या एरफॉन में आवाज ग बाखी मौसम बहुत अच्छा है आज ठंडा मौसम हो रखा है सुबह देखा है अपने बारिश हो रही थी बैक सैट पार्स आर्मी एरिया बिरिन पार्क पूरा आर्मी एरिया आई 25 परसेंट में उगलों की रिलेंसी बनी आपको अंदर से लेके लिए सामने वाला सर बनावा है जहांगीर का वाश टप क्योंकि जहांगीर के मामा मान सिंग ने उनकी सालगेरा के दिन इस टप को जैपूर से आगरा बेजाता गोल्ड सौना चांदी भर गे जहांगीर को छोटी उमर के अंदर सुमिंग करने का शौक था जब वो बड़े हो अकबर ने इस टप को बिल्डिंग के बार रखाता डिस्प्ले एक्जिबिशन के लिए यह पूरा वन पीस में बनाए इस पर सर कोई जौन नहीं है सामने आप देखिएगा जांगीर का फूरा बिल्डिंग डैमेज पड़ावाय तूटा पड़ावाय यह है अकबर का पैल मुआ है जब करा दोग neutrımızı के लाव यह है अकबर का फूरा बिल्रा है अकबर का बिल्डिंग के लिए अकबर का बिल्डिंग के लिए है कि अंदर गेट आप देखो सबसे पहला कि रोजा था यहां तक के लिए इस गेट को शॉट करने के वज़े से इस गेट को कड़वाय के पूरा यहां तक बनाए क्योंकि जब अग्बर वाश्या किछी घोड़े पर यहां राते थे तो उनका हाथी से खाली यहीं तक कि उनको परविशन देते थे आने के लिए और इस लूपर आप देखो दो फ्लॉ काहर की जो भी कूलिंग बिल्डिंग में एंटर करेगी सारी बिल्डिंगे येर कंडिशन का काम करेंगी यही मुंतास के मैल में यही अकबर के मैल में मुझरा चालू होता था चार बजे क्लोसिंग होता था साथ बजे तीन घंटे का मुझरा बी आईपी लोगे साथ में ज के लिए मनननमागी दुन का बैटा प्रता गुष का नाम रखा था मुहम्मद सलाउदिन उप जहांगीर का सिंगासन मनावाई बिल्डिंग ते उपर दीवाने खास में पर यहां सबसे बड़ा सवाल है बी आई पी बैटने का लोगों का रीजन बी आई पी उपर बैटेते राजा रानी नीचे दासिय नीचे दो ही आगमी अकबर के किलोस्ते बीरबल मुल्ला दोप्याजा सेकिंड दीले लाही गौड इस दा वैस्ट अगर दुनिया में गौड है तो आप और हमें अगर गौड नहीं है तो दुनिया नहीं है यह लिविंशागर फूर में देखे नहीं है तो लोग दूकर कलावाजी पूर्स कला को दो खूरा हिंदू कला इसा ही फटेपुर्सी क्रीम दूको सेंटू को बिए और पंच महर में बनावा है इसमें डिवारों में आप दोको फूरा कटिंग गूम बनावा है यह सिस्टम पास करने के लिए अगर सबाल है य दूल बनावा है झाल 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 ताज मेल तो ओपन नहीं है लेकिन आप यहां से ताज मेल को देख सकते हो बाकी भाई गाईड क्या बता रहा है उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता ज्यादा इत्यास की जानकारी नहीं है लेकिन कुछ वो हो सकता है सच बता रहा हो और बाकी आपको पता ही है पुराने इत्यास है इत्यास हमेशा कुछ ना कुछ अलग आदमी अलग अलग तरीके से जानता है इत्यास को बाकी बहुत अच्छी हो आ रही है सामने से किला देखने में बहुत अच्छा लग रहा है पुराने काल में कैसे लोगवाग रहते थे पानी कैसे सप्लाई होता था इसमें किले में किस तरह से एर कंडीशनिंग थी यहां पर यह सारी चीजें इसमेल की खासियत है और मोगल सम्मराजी की एक निसानी है आप आप देखो पीछे बहुत सामदार आवा रही और यह अनूथी जो यहां के राजा थे को भी लेते थे ताज मेल सामने है यहां से पूरा ताज मेल निकता है यहां पर मज़ा आ रहा है खड़े होने में और यहां से ताज मेल साफ साफ की होना जाए है झाल आपढ़े है झाल झाल प्राइडन अंगूरीबाद यह तो पचास कमरे का सिक्रूटी बीटल है बर्केंग एंगरेस बिल्डिंग का नाम देखेंगे आम बनावार उता स्रानी का पहले जीर पाइडें इसमें आप देखेंगे पर इसके ठीक सामने बनावाई शाजा का जेल जहां बेटे ने बाब को नजर कैद किया था शाजा को बंदी बनाए सब्सक्राइब कर दोस्तों साजा की जेल साजा को जेल में बंद कर दिया था उसके लड़के ने औरंग जेव ने साइद यहां तक मुझे पता है चलेंगे मादों देरा है बाकी सफेद पत्तर है बिल्कुल इसमें शारा पीछे लाग पत्तर था और यहां पर सफेद पत्तर है जाजा बुजू करके नमास अदा करने के लिए जाते के मीना मस्जित के लिए पर जबाजबन के बेटे दे शाजा को नजर कैट किया बंदी बनाया इस प्लेस के लिए इसमें आद देखेंगे सारे नकाशी के कलर स्टोंग बिल्डिंग इंपर से बिल्डिंग नीचे कर देखेंगे, बुली चे बनावातो इसका मतलब क्या था फ्रेंट को होदा था काश का शीशा जब शूरत की करेने शीशे पे आती की ओपर से बानी आएगा से शीशे को पज़े तो पारी ओगोंगा थंडा सर्गियु में जब फॉक्सी क्रेंटर्स को जाती थी पानी से तो इसके नॉर्मल उपर दन्धी बून क पूरा पांच सप्टाइगे अंदर असुस्तम से उपर दन्धी बूब होगे पूरा ब्लास का माना है वाहली काम उपर देगो पूर तो पूरे टावर प्लास को करना है तो यह विलापन दूपा है तो यह पूरे दीनी आपने पार इसलिए रियाटी की शांजा का जब दे पूरे पूरा और नकासी हुई है आपने देखा ही होगा भी जेल भी बड़ी सांदार थी भई आज कल की जेल मैंने तो देखी नहीं यह लेंगे इसी जेल तो नहीं होती होगी बादसा की जेल थी भई यह इसे इसे जब्रहों को सब्सक्राइवि जब्रेब्स को गाज़ा रभुने आग्रा भोड के अंडरी सेलिव गर्याज़ को वहार जाने की परभिचह नहीं विलेगा जोगी मार्केडिंग करना है आग्र वोंग करेंगे दो मार्केट पे डिजान्स किया था, शाय जट के चयен मे के मे लबकता मेना बजार, ओसे जाने न में रचषता हो घता किस वाले मेस भीषाल का मतब था लचय ऐस था नगलफ पाने हम खागए कर दल्याजाब में पूरा डैमेज हो रहे का कारण था कि बिटेश लोगों ने जो लाश रटेक किया था 1918 में और अरण जिक्षाशन में तो वहां से गोला छोड़ा यह टूटा बाउंस होगे सीधा बिल्डिंग उपर लगाए तुपाने खास के लिए का इसाथ किताब दीवाने आम में आम ज बड़ने बाइ दूनों यहने ताइमेल का नजारा देखिए इन घृगव्म से यहां से नॉर्मल देखरा है कि आपके प्रिखक्री है है, इसानल में आपके मंजना बहुता है, तो अगया को देखने हैं, जानल में आपके मनना बहुता है, तो आपके मिलाखें एक प्रिया है. प्रेंट से पीछे आप देख रहे हो यह था दीवाने आम जहां आम जनता बैठती थी और जो राजा था वो मेन पुर्सी पे बैठता था वहाँ पर और इसको इस तरह से बनाया गया है यह चार तरब से जिदर से भी जनता बैठ के देखती थी तिदे यहां से राजा ही है अब कर रहे हैं तो फ्रेंट्ट्स अभी हम कर रहे हैं अंगूर जाता था इसको यहां पर पीचे अंगूर की बेल ने देखो और गार्डन है यहां पर तरह तरह की घास थी हो सकता है उस टेम पर फ्लावर्स होंगे पानी होगा जो की बड़ा सुन्दर लगता होगा देखने में और वाइट संग मरमर है पीछे अलग अलग तरह की छत्रियां कोई छोटी कोई बड़ी और जो उपर जो गोल्डन कलर का है इनमें यह सारा जो पहले जो पानी वाटर सिस्टम था था अब रहता है कि अधर की सैट यह जियन ती ती इसकी जानी और रहंग जैव ने इसको इदर ज Aware में कहर दिया था जेल में आपको दिखाई आड़ाइद यह है, आराम गाहिए यहां पर आराम करते थे और खास गर्वी था खास लोग बैठते थे यहां पर सामने से ताज महल का व्यू है और सांदार हवा आती है चलो हम इसके अंदर चलते और थोड़ी हवा का आनंद लेते हैं ठंडी ठंडी हवा रही है क्योंकि पीछे यम्ना न दीती जिसमें पूरा पानी भरके चलता था सामने ताज महल का व्यू था और बड़ा सामदा लगता था आज भी वह व्यू है अलाकि यम्ना में पानी थोड़ा कम हो गया है बाकि ठंडी ठंडी हवा आती है खास महल बोला जाता था इसको खास महल इसलिए क्योंकि यहां पर खास-खास लोग ही इस तास महल के बगल में इधर साजा की जेल है इसको साजा को औरंग जेव ने इस जेल में मंत प्रफिया था कि अच्छा आती है और हवा जोठी पूलर जेसे तो अच्छा की होता है आपको एंदी जीशनिंग जैसा की लोगा है क्योंकि हावा जिए बाट थंडी हो जाती है नीचे गहरा ही है अबना नत्या फानी पी अभी अभी तो कुछ वेंडरा भी लग रहा है और हवा आ रही कि हवा बहुत बहुत नहीं हुआ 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 है कि यहां पर इस एरिया में बहुत गर्मी पड़ती है लेकिन यहां का टैंप्रेचर ऐसी जगहों पर खड़े होते हैं तो बहुत ठंडा हो जाता है इस महल की बनावट इस तरीके से है कि जिस भी जगह हम खड़े होते हैं वहां पर ठंड़क मैसूस होती है जैसे आप पीछे देख रहे हो यह एर कंडिशनिंग रूम है सारा और अभी में अंदर जाके देखते हैं जब इसको बजाओ के देखो इसमें से आवा आ जाती है यह पूरा पोलाई क्योंकि इसके उनदर जो है नहीं है और ये इसी लिए पोलाई क्योंकि इसमें ठंड़क रहे कुछ वार्टर सिस्टम भी होगा जisesti इसके बारे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो Bluetooth कर दो घ्लीप्ल कर दोze कर दोे तो कि अच्छी हम तोड़ा उल्टा आ रहे हैं वापस और अपने नजर यह से दुवारा से देखें एक बार गाइड के साथ और एक बार अकेले देखें और इसका अन्भव कर रहे हैं पीचे रानियों के महल थे रानियों के महल के जस सामने जो है मान सिंग द्वारा गिफ्ट किया गया एक टब है वो गाइड ने दिखाए ही था आपको फिर दोबारा से मैं दिखाता हूं यह सामने जो आप देख रहे हुए जांगीर का महल था जिसको परतपुर के राजा सू जागरा फोर्ट की विजिट पूरी हो गई है हमारी पहले भी कई बार आ गए हम लोग और हर बार आते तो मज़ा आता देखने में इसको बाकी थोड़ी नॉलेज इस बार मैंने वीडियो में दी है और पुद भी लिए पहले गाइड वगरा की हमने जरौतरी समझी ऐसी ग क्योंकि किसी पर ऐसी विश्वास नहीं कर सकते हैं कि वह जो भी बता दे वह सचा ऐसा नहीं है क्योंकि जिस तरह से मैंने पढ़ा है उसे साब से थोड़ा अलग था उसकी बातों में थोड़ा सा डिफ्रेंस था इसलिए मैंने रिकॉर्ड नहीं किया । इसके एंट्री गेट पर आप देख रहे हो ये रास्ता है जो रास्ते में चोटी-चोटी धारिया आए जब नीचे से गोड़ा आता था उपर तो गोड़े को चलने के लिए सब्सक्राइब हो इसलिए इसको इस तरह से बनाया गया है बगल में नालियां थी चोटी-च कर्मन हुआ बाहर से किसी भी तरह की सेना आई तो उसके लिए गरम तेल गरम पानी या तरह तरह की जो यातना होती थी नालियों के तुरू जो है नीचे आती थी और देखो कितनी बड़ी दिवार है इसकी विसालियत का एसास इसके बगल में चलने के बाद ही होता है दीरे दीरे जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं उतरते हुए जा रहे हैं किले से ये गहरा ही बढ़ती जा रही है और आप पिछला हिसा देखो कहां पर है और ये गहरा ही जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे बढ हम लोग निकल रहे हैं वापस हम मैंसे एक बंदा मिसेंग है उसके पास जा रहे हैं भाई यह है अमर सिंग गेट यहां पर अमर सिंग का मडर हुआ था और अभी हम लोग वापस जा रहे हैं उसका वह था है अब नहीं दो आख शुटे से वह बारा था है हम पर मॉटे रहे इंग कई मतक्रियो प्रेव आग May हम उपकर खिजर मन्मितह भाई भी था-इंग हम अ म अइंग हम अइंग आगरा की विजिट हो गया पूरी और अब हम रिटान जा रहे हैं पतेपुर सीक्री होते हुए भरतपुर की तरह अगर ठाइम रहता है तो हम पतेपुर सीक्री रुकेंगे खाना नहीं खाया अभी तक सुवे से चाई पी है खाली और तीसरा बंदा हमारा आ गया है इसका काम पूरा हो गया एक्चुली और बीचे बरतलाल क्या कर रहा वाई क्या कर रहा है सेव खारे हैं बहुत बड़े-बड़े सेव हैं और भूख लग रही है तो सेव सेव से अभी आगे कहीं रुकेंगे खाना खाएंगे मैं नहीं खाऊंगा मैं ठोड़ी बुल की चीजे खाऊंगा अब डाइटिंग पर जल रहा हूँ और बाके यह तोनों कमजोर कमजोर खाएंगे सबसे बड़ा कमजोर देखिए बहुत कमजोर है यह और पतेपुर सीखरी भूमने का प्लान है अग्स offense के टाइम बचपाता मैं पताक सता जिर्दी बचेतर की तीन बजने के करीवन हमें आदा घंटा कम से कि अपल कि अपल